हाय फ्रेंड्स, money maker में आपका बड़े दिल से स्वागत है। आज हम बात करने वाले कमोडिटी केमिकल सेक्टर में one of the most leading company Tata chemicals, जो स्ट्रॉन्ग टेक्निकली ग्रीन देख रहे हो, तीनों बिंदु जो है ग्रीन ग्रीन में है, मतलब स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर है टेक्निकली। और ग्यारह सौ इक्यासी में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपका फ्राइडे का सेशन में 2.96 परसेंट अपसाइड में आपका बंद हुआ है। नियर 52 वीक हाई है। तो दोस्तों बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि केमिकल सेक्टर में अभी बूम चल रहा है और बूम आएगा भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपका डाउन ट्रेंड में था केमिकल सेक्टर। जब भी भागता है कमोडिटी सेक्टर में तो अपना लाइफ टाइम हाई पे जाके ही रुकता है। तो ये नियर फाइव फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास है। अभी भी देख सकते हो कि दो परसेंट के आसपास अपसाइड मोमेंटम जो है एवरेज ब्रोकर की तरफ से आ रहा है। पॉजिटिव में 18 है, नेगेटिव में 5। तो यहाँ से भी एक शानदार बुलिश तेज़ी आपको देख सकते हैं। तो जो लोग नए हो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों सब्सक्राइब कर लो अभी के चैनल money maker को, और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना। जैसे कि देख सकते हो कि 1100 का बहुत अच्छा इसका जो सपोर्ट है, इसमें सपोर्ट लेते हुए 1200 की तरफ बढ़ेगा दोस्तों। तो 1200 का इनिशियल टारगेट रहने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि देख लो अभी किस प्राइस में ट्रेड करता हुआ है, 1200 बहुत जल्द आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। और उससे आगे देख लेते हैं, टू टाइम्स मोर एस्टिमेटेड आपका रेवेन्यू कलेक्ट होने का एक्सपेक्ट कर रहा है। सात में से छः लोगों ने बाइंग का रेट दिया है और एक ने होल्ड का रेट दिया है, तो मतलब सातों में सात लोग बाइंग का रेट दिया है। जून क्वार्टर में आपका मार्च क्वार्टर से एक हज़ार करोड़ ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है और एक्सपेंस भी उस हिसाब से थोड़ा सा कम हो गया, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ गया है। सबसे बड़ी बात है कि इस स्टॉक में देखो टेक्निकली बुलिश है और 200 डेज डीएमए के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। और फास्ट रेजिस्टेंस जो है 1155 के है और अपना रेजिस्टेंस को बहुत जल्द ये ब्रेक कर चुका है और तीनों जो रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक करके आगे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। फास्ट सपोर्ट देखो कितना तगड़ा सपोर्ट है 1140 के आसपास। R S I sixty percent से ऊपर है, 63 में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है और एम एफ आई भी 67 परसेंट में है। तो यहाँ से शानदार एक और तेज़ी आपको दिखाई देगा। तीन महीने में 44 परसेंट का रिटर्न दे चुका है, तो कितना शानदार रिटर्न। 50 परसेंट के आसपास तीन महीने अगर कोई होल्ड किया होता मेरा पिछला वीडियो देख के तो आपको 44 परसेंट के आसपास मिल जाता। वन मंथ में पाँच परसेंट, तो यहाँ से भी आपका बहुत तेज़ी से आपको आगे बढ़ सकता है, क्योंकि जब भी ये केमिकल सेक्टर में 52 एक हाई के आसपास आता है तो वहाँ से और तेज़ी आता है। एल आई सी जैसे कंपनी आपका डी आई में 6.8 परसेंट होल्ड करके रखा है। सबसे बड़ी बात है कि एफ आई ए ने अपना माल तेरह पॉइंट सिक्स टू परसेंट से fourteen point nine nine percent June quarter में बढ़ाया है। म्यूचुअल फंड ने अपना होल्डिंग इंक्रीज किया है सेवन पॉइंट थ्री सिक्स से seven point five eight percent. तो सीधा सीधे यहाँ से देख सकते हो कि सारे लोग बाई करके बैठा हुआ है। तो जून में फिफ्टीन जून को इसने बारह साढ़े बारह रुपये का डिविडेंड भी दिया है और टारगेट जो निकल के आ रहा है यहाँ से तेरह परसेंट के आसपास, पंद्रह परसेंट के आसपास। तो तेरह सौ सत्तर के लिए आपका टारगेट जो है आप जा सकते हो। तो यहाँ से 15 परसेंट का सीधा सीधा आपको प्रॉफिट मिलने वाला है। 76 परसेंट लोग अभी भी बाइंग के राय दे रहे हैं तो मेरा भी बाइंग का राय रहेगा। और बहुत जल्द ये टारगेट आपको अचीव हो सकता है नवंबर लास्ट तक। अगर आपका एक से डेढ़ महीने का नज़रिया है तो 15 परसेंट आप इस स्टॉक से आराम से आ सकता है, क्योंकि नियर 52 और टेक्निकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो यहाँ से एक बहुत शानदार रिटर्न आपको मिल सकता है। लेकिन आपका निफ्टी के साथ ये स्टॉक भी नीचे आता जाता रहता है तो थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा, क्योंकि निफ्टी जब भी नीचे जाएगा तो ये स्टॉक भी नीचे जाएगा, निफ्टी जब भी ऊपर जाएगा तो ये स्टॉक बूम मारता है।